हाई स्टूडेंट्स आज किस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आजाद हिंद फोज एवं नेता जी की भूमी का कक्षया नो इतिहास पार्थ नंबर साथ के अभ्यास के पर सनुत्तर हरियाना बोड की एक किताब है हमारा भारत च्यार तो इस किताब के अभ्यास के पर इस वीडियो में कराने वाले हैं चलो शुरू करते हैं मैं हूँ अजे और आप देख रहे हैं CCL क्लास अब यहां पर एक काम की जानकारी दे देता हूं आपको जो है ना complete बुक जिसके अंदर notes, question answer, important question, mcqs यह सारी चीजों की वीडियो आपको मिल जाएंगी और साथ में आपको return में भी मिलेंगे हमारी official website ccl chapter.com पे दोनों link description में है चेक कर लेना अब शुरू करते हैं यहाँ पे पहला जो question आता है हमारे पास वो है फिर से जाने, फिर से क्या जाने भाई चलो बता दो जो बताना हो इनको नेता जी पंडूबी के दवारा यातरा करके जर्मनी से Asia पहुंचे थे, नेता जी ने अंडमान और निकोबार दवीपों को सहीद वे सवराज नाम दिये थे, मतलब अपने chapter में पढ़ा हो यह बात, यह काम की बात थी कि इन्होंने इन दोनों दवीपों का नाम बदल दिया और यह नाम रख दिया था बाद में, नेता जी ने जर इपोर्टेंट है, यह भी आ सकता है, पूछ लेते हैं कहीं बार की कितनी बार जेल गए हैं, चलो, आगे देखते हैं भी, आईए, विचार करें, कौन से विचार करें हैं, छोटे से परसन है, चार परसन आई थिंक, और जल्दी हो जाएंगे, कोई बड़ी वीडियो तो ब अवितरता में गहरा विश्वास रखते थे, जबकि नेता जी साध्य के लिए किसी भी साधन को अपनाने के हक में थे, यानि कि तुम्हें जो मलब अचीव करना है कुछ भी, तो गांदी जी क्या मानते थे, दीरे दीरे जो है, अपने आप होता जाएगा, तुम्हें बस पूछे गए सवराज के सवालों का महतमा गांदी नेता जी को सपष्ट उत्तर नहीं दे पाए, जिसके कारण भी उनके अंदर वैचारिक भेद थे, तो मलब ये जो है ना कुछ कारण बताए हैं यहां पे, एक ये वाला और एक ये वाला, तो इसी वज़े से जो है विचा जान पर कैसे बनी क्या सीन, सौरा कुछ हमको बताना है。 मोरा मोरी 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 से लिख दिया है. आपको आधफर करिपर में आए गई, इसलि participating वें अच्छे से याद करना है आपको। इस चैप्टर के बहस के परसन उत्तर सारे याद करने हैं एक तीसरे वाले को छोड़के क्योंकि वो तो रेंडम ऐसे ही है चलो देखेंगे वो बता दूँगा मैं कैसा परसन है कुछ नहीं है वो चलो देखते हैं आजाद हिंद फोज के गठन पर एक टिपनी लिखिए फरवरी 1942 में जब अंग्रेजी सेना ने सिंगापूर में जापानी सेना के सामने हत्यार डाले तो नेता जी ने एसिया जाने की योद्णा बनानी शुरू कर दी तथा 90 दिन की पंडूबी की यात्रा करके वे दक्सीन प परियास किये उनके अलावा बर्मा थाइलेंड और संग्हाई में कर्म से परती प्रीतम सिंग बाबा अमर सिंग और बाबा उस्मान खान भी सवतंतरता की अलग जगाए हुए थे अब यहां पर टोटली बात क्या हो रही है यहां पर कहीं सारे अलग-अलग बंदे थे आजाद हिंद फोज का गठन हुआ था तो यह गठन समझगे ना कैसे हुआ अकेले जो है ना सुभास्चंदर बोश ने नहीं करा बहुत सारे लोगों ने मिलके इस फोज का गठन करा था हुआ गठन हुआ लेकिन सीगर ही मोहन सिंग वैजापान अधिकारियों में मतबेद इसका घ्ठन होने लगा यानि सेना कम जोर ओने लगी आजाद हिंद फोज में तीन लंग साइनिक भरती करना चाहते थे इसके लिए अब भाई फोज तो समझते हो आर्मी को फोज कहते हैं तो बहले वह जो लड़ाई थी लड़ाई के लिए तो फोज तयार कर रहे थे यह जो हैना जगाह हैं यह जगह है कि मैमार के अंदर बर्मा जिसको पहले बुलाते थे तो वहाँ पे भारत का हिस्सा नहीं है तो वहाँ के एक उध्योग-पती अब बोल। भाई वहाँ वाले लोगों को नेकों दिया क्योंकि उस समय वह ऐसे कनेक्टिट था पूरा इंगल की संपत्ति नेता जी के कदमों में रख दी रंगून में आजाद हिंद बैंक की स्थापना हुई परवासी भरतियों ने अपने गहने बेच कर नेता जी को धन दिया नेता जी ने अधिक आधिक सैना भरती सैनिक भरती करने के लिए सिंगापूर मलाया जावा सुमातरा वर्म सब जोगों फोज के दफ्तर खोल दिये तो यह था हम चोटी टिपनिंग करने देखो वो डिपैंड करता भाई यह पेपर में किस हिसाब से हमारा यह परसन आता है अगर परसन मेरे हिसाब से तो आएगा दो या तीन नंबर का इस यह बड़ा परसन है नहीं ठीक है इतना ब अगर बड़े माकस में आए तो आप कर पाऊ उसको कमसे कम आपने पड़ा हो कि आगे क्या हुआ था ठीक है तो इसलिए मैंने इसको लिखा है नहीं तो आप यहां तक कर सकते हो और नोटबुक में पूरा ले लेना बाकी प्रिपेर करो तब भी पूरा करना एक्जाम में कुछ भी आ सकता है लेकिन जो है ना एक्चुल में आएगा जरूर इस चैक्टर से कोस्टन में लग रहा यदि नहीं तो अपने तर्क रखिए भाई यह आपको मानना है मैंने अपने हिजाब अपना तर्क दे दिया है देखो यह जो है ना काम का तो है नी परसन आपको भी समझ में आ गया अपना इंथ में आ चुके हो ना परसन पेपर बहुत दिया आपने भी तो आपको भी मानते नहीं यहीं मानते हैं तो मैं नहीं कि आगर नहीं करते तो क्या लिखना पड़ेगा नेताजी कि मुझे अइसा नहीं मना जाता है सब्सक्राइब लाइन कीसी विद्रोही का दैसा शरीर सरीर को गटना स्तल पर नहीं पाया गया ऐसा तभी संबब है जब किसी ने उन्हें मारने की साजी सरची हो या फिर ऐसे छिपा लिया हो कुछ भी हो सकता है भाई अपने पास से तुक्के भीडाने तुम भी भीडा लो मैं भी भीडा लूगा तुक का चलो अगलाय परसन पर आते में बनाया है इंपोर्टनेट वाले में आपके लिए थोड़ा रहे कि भाई हमें पता था यह चीज भी हमने पड़ी थी कम से कम चलो देखते हैं यहां पर यहां पर यह लाइन मैंने अडिशनली आड करी है मज़े के लिए भारत के आजादी के लिए क्योंकि हमें यहां पर बता हिंद फोज को संगठित करते हुए आहवान किया तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजाद ही दूँगा चलो आजाद दो जाओ तुम बिल्कुल से अभी चलो यह सीन है अब यहां पर जो है ना आजाद हिंद फोज का इनोंने गठन करा और यह दोनों का योगदान जो के माध्यम से राष्ट्रिय आंदोलन को जुझारू एवं संगर्सील बनाया संगर्स एवं यूद करके राष्ट्रिय भावना को तीवर्तम सत्र पर पहुँचाया सुभास चंद्र बोस ने हिंदू मुसलिम सिख सभी को सेना में समान रूप से भरती करके सामपरदाइक ए की गई प्रेणा का प्रिणाम था अंग्रेजों को भारत छोड़ने के लिए मजबूर किया और यह पॉइंट भाई वहां क्या कर रहा है यह नीचे आना चाहिए था अगला पॉइंट है नेक्स्ट पॉइंट है को डोट लगी है यह पर एक बढ़ोगी कुछ चलो कोई ना महिलाओं ने जेवर दिये बताई देवी ने संपत्ति दान कर दी लक्समी सुवामी नातन ने रेजिमेंट का नेत्री तव किया हजार उस्त्रिया यूद के मोर्चों पर सक्रिया रही जिससे संगरसिल अंदोलन में महिलाओं की भागेदारी हुई खास तो पर हम यह इतना पॉइंट है एक दो तीन चार पांच है यहां पर भी एक साथ और आठ ठीक है आठ पॉइंट है आपको इन में से कोई भी चैन याद कर लेने कम से कम ठीक है बाद वाले देखो जैसे ट्रोपी यह पॉइंट है महिलाओं के बहुत सारी नाम है याद नहीं होते छोड़ तो तो यह था हमारा इस वीडियो में चोटे से चलो वीडियो खतम करते हैं बागी जो ने इसके इंपोर्टेंट कोशन और एमसी के उजवाली वीडियो देख लेना और भी आपकी जो प्रिपेरेशन चैप्टर के रिगार्डिंग बढ़िया हो जाती वीडियों की जानकारी जाएगी चैप्टर नहीं समझा तो भाई चैप्टर समझ लो पहले फिर कोशन अंसर करो ठीक हैं तो चलो वीडियो खतम करते हैं मैं कवर करने वाला हूं कलास वन से लेके 12 तक सभी सब्सक्राइब करो साथ में घंटी दबाव ताकि कोई भी अपडेट आए टाइम से मिल जाएँ